जब से राहूल जी निता बने हैं, इसकी राधनेती में एक बहुत आमुल चुर परिवर्तन आया है। पहले सच्चे मुद्दों को तोड़ मरोड कर लोगों के सामने रखा जाता था। इतना तो पॉलिडिकल पार्टिया करती थी, मगर कभी भी जूठी बात को मुद्दा नहीं बनाया जाता। राहूल गांदी जी ने एक नई परंपरा करी, शुरू करी है, कि जूठी बात को ही मुद्दा बनाया जाता। और इसका एक सबसे अच्छा उदारण अगनेवीरी योदना है। मैं आज अगनेवीरी योदना के बारे में थोड़ा डीटेल बात इसलिए करना चाहता हूं, कि देश बर में भ्रंती फिलाई जा रही है। कि चार साल के बाद 75 प्रतिसत अगनेवीरों को कोई भविस्य ही नहीं है, इनका जीवन बरबाद हो जाएगा। दर असल योदना है कि 100 बच्चे अगनेवीरी बनते हैं, तो उसमें से 25 प्रतिसत तो सिधा सेना में पर्मेनेट पोस्टिंग हो जाएगा। अब जो 75 प्रतिसत बचे बचे हैं, युवा बचे हैं, इनके लिए भाजपा सासी सभी राज्य सरकारों ने अपनी पुलीस फोर्स में 10 प्रतिसत से 20 प्रतिसत रिजर्विशन किया है। और केंद्रा सरकार के पेरा मिलिटरी फोर्स जितने भी हैं, उसमें भी 10 प्रतिसत रिजर्विशन किया है। उनको रिजर्व सीटों के उपरान सीलेक्शन में भी कई सारी रियायते दी हैं, जैसे उमर की रियायत दी हैं, कि इनकी एज ग्रूप में रिलेक्शेशन दिया है, उसके बाद एग्जैमिनेशन में कुछ एडवन्टेजीज दिये हैं, फीजिकल भी नहीं करने हैं। अब ए सारी रियायतों के बाद सायद ही कोई अगनीवीर ऐसा बचेगा जो स्टेट की पुलिस फोर्स एस सेंटर पे राप मिलेटी फोर्स में ना आया। अगर कोई नहीं जाना चाता है, तो तो अलग ही बात हैं। पर इसके अलावे भी धेर सारे सिक्यूरिटी, प्राइविट सिक्यूरिटी एजन्सीज और कंपनियों ने भी अगनीवीर के लिए प्राइविटी तई की हैं। अब एक युवा चार साल सरकारी खर्चे से ट्रेनिंग करेगा, ट्रेन हो जाएगा, चार साल उसको भारी तन्खवा भी मिलेगी और चार साल के बाद पैंसन नूमा ग्रेजूइटी वाली पुरे जीवन की नौकरी भी मिलेगी। इसमें किसका नुक्सान होने वाला है। लोगों के बीच में फैला रहे हैं और जनता को गुमरा करें। मेरे आप सभी से निवेदनें। हिमाचल जैसे छोटे पदेश के अंदर इस तरह की जूठी बाते फैलाते हैं। आप लोग ये मेरी बात को युवाओं के लिए पूर्व सेना के हमारे जवानों के परिवारों के बीच में ये बात को जरूर पहुचाएं। नौकरी सभी को मिलनी है या तो सेनारी की मिलनी है या तो पुलिस की मिलनी है या पेरा मिलिटरी फोर्सिस की मिलनी है। सबको पेंशन मिलना है सबको सारे सरकारी फाइदे तो राहूल जी का जो जूट बोलने की आदत है बार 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 जूट को बोलते जाना अगने विर इसका बेश्ट एक जम करें धन्यवाद